Rupali Ganguly starrer show Anupamaa को लेकर लगातार कोई ना कोई खबर सामने आ रही है। कभी रूपाली और उनकी सौतेली बेटी की कंट्रोवर्सी पर चर्चाएं हो रही है, तो कभी सीरियल के सेट पर हुई एक कर्मचारी की मौत पर बवाल मचा हुआ है। अब ऐसे में इस पूरे मामले में नया अपडेट सामने आया है। दरअसल हम सब जानते हैं कि बीते दिनों anupama के सेट पर काम करने वाले की करंट लगने से जान चली गई। प्रोडक्शन हाउस परिवार को अब देगा बड़ी रकम। जी हां, कितनी रकम मुआवजे के तौर पर प्रोडक्शन हाउस द्वारा दी जाएगी, चलिए गाइस आपको बता देते हैं। रिपोर्ट्स की माने तो anupama के सेट पर मरने वाले एक कर्मचारी के परिवार को प्रोडक्शन टीम की तरफ से 10 लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। सेट पर फोकस पुलर अनिल मंडल को शूटिंग के वक्त करंट लग गया था, इसके बाद उनका निधन हो गया। अनिल मंडल की शादी नहीं हुई थी। ये रकम उनके पिता को दी जाएगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक अनिल मंडल सेट पर काम कर रहे थे, तभी उन्होंने खुले तार को छू लिया, जिससे उन्हें करंट लग गया। मौके पर ही उनकी मौत हो गई थी। अनिल की मौत से शो की कास्ट और क्रू मेंबर को बड़ा सदमा लगा था। हालांकि इस शो की शूटिंग बिल्कुल भी नहीं रोकी गई थी। वहीं FWICE के प्रेसिडेंट ने बताया था कि rajan shahi के ऑफिस से सूचना मिली है कि अनिल के पिता को 10 लाख का मुआवजा दिया जाएगा, क्योंकि वो अनमैरिड थे। मंडल की जॉब नई थी, इसलिए सेट पर कई लोग उनसे परिचित नहीं थे। हालांकि rajan shahi की तरफ से इस पर कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी नहीं किया गया है। पर वही बीते दिनों क्रू मेंबर की मौत पर rajan shahi का भी पहला रिएक्शन सामने आया था, जिसके बाद फैंस भी काफी ज्यादा हैरान हो गए थे। दरअसल बीते दिनों rajan shahi ने चुप्पी तोड़ते हुए एक प्रेस रिलीज शेयर की थी, जिसमें उन्होंने अपनी सफाई देते हुए कई चौंकाने वाले खुलासे भी किए थे। प्रेस रिलीज में लिखा गया कि फिल्म सिटी में टीवी सीरियल anupama की शूटिंग के दौरान एक बड़ा एक्सीडेंट हो गया, जो पूरी तरह से एक मानवीय भूल थी। हम डायरेक्टर्स कट प्रोडक्शन और शाही प्रोडक्शन प्राइवेट लिमिटेड पिछले 18 सालों से टीवी इंडस्ट्री में एंटरटेनमेंट कर रहा है। भारत और विदेशों में दर्शकों को हमारे जो शोज है वो काफी पसंद आते हैं, पर ये जो हादसा सेट पर हुआ ये बहुत ही ज्यादा दुखदाई है। इन तमाम चीज़ों पर rajan shahi ने चुप्पी तोड़ते हुए कहा था कि उन्हें बहुत ज़्यादा अफसोस है। और अब बड़ा अपडेट इस पूरे मामले में सामने आया है कि अब प्रोडक्शन टीम की तरफ से जो इस हादसे में जिसकी जान गई थी उनके परिवार को 10 लाख का मुआवजा दिया जाएगा। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही। देखते रहिए ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए आप हमारा चैनल FilmiBeat.